साथियों एक बर फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल डिजिटल सा है था पर जैसा कि साथियों मैंने आप लोगों काफी पिछले वीडियो में बताया था कि भारत सरकार द्वारा पीम आवास यूजना घ्रामीन के तहत लाभारतियों को आने वाले समय में आवास बनाने के लिए 1,40,000 रुपए के जगा 1,90,000 रुपए तक दे सकती है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग पूरी डिसकस करेंगे पैसा मिलना लाभारतियों को सुरू हो चुका है कितने पैसे मिल रहे हैं और दोस्तो कौन-कौन सी स्टेट के अंतरकत दोस्तो अभी जो है पैसे मिल रहे है पूरी डीटेल वीडियो में पताऊंगा इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहीएगा तो चलिए साथ की वीडियो को सुरू करता है बिना किसी देरी की है और उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं अगर हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अप्लोड करें तो तो सिंपली आपको PM आउस जी ना ग्रामीन के ऑफिस्यल वेबसाइट पर आना होगा इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहाँ पर क्लिक करके ऑटोमेटिक इस वेबसाइट के जो अंदर है वो आ जाएंगे यहाँ आने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक स्टेक होलडर का उप्सण आपको दिखाई देता है सिंपली साथियो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तो जो उपर में आपको I, A, Y, P, E, Y, G, Benifixery का उप्सण मिल जाता है सिंपली इस पर क्लिक कर देना है जैसी साथियो हम लोग इस पर click करते हैं तो कुछ इस प्रकार से हमारे सामने जो details है वो खुल कर आते हैं वहाँ पर हमें दोस्तो जो registration number होती है हमारी उसे enter करनी होती है और जैसे हम लोग उन फ़ाइन करते हैं तो Beneficiary profile कुछ इस प्रकार से हमारे सामने open हो जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर details में दिखाना चाहूंगा दोस्तों जो 1,90,000 रुपए जो है लाभारतियों को मिलेंगे उससे संबंदित यहाँ पर details कुछ निकल कर आई है तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कुछ जो है बेनिफीजरी profile के अंतरकत sanctions and complacent details में दिखाना च पीचे यहाँ पर in cash advice check उसके बाद यहाँ पर unit assistance sanctions यानि कि दोस्तों यह जो लाभारती है इनका जो house sanctions की गई है उसी के साथ जो पैसे भी है उसे भी allot करती गई है यह जो पैसे दिये जाते हैं इस पर राज्य सरकार और केंदर सरकार दोनों का allotment होती है परसेंटेज होती है और उसी के अधर पर ये पैसे जो है जो पीस हजार रुपय है याणि कि जो लाभारती है इनने आवास बनाने के लिए एक लाख बीस जार रुपय राज्य और कैंदर सरकार के तरफ से दिये जायेंगे और दूस्तों जो नरेगा यहाँपर दोस्तों अब देख सकते हैं MG नरेगा के अंतरगत जो लाभार्थियों को पैसे दिये जाते हैं अपने आवास के अंतरगत काम करने के लिए उसके तहट 20,000 रुपए दिये जाएंगे यानि कि कुल मिलाकर 1,40,000 रुपए तो दोस्तों यहापर मैं आप लोगों को 1,90,000 रुपए जो है अभी दिये जा र तो दोस्तों यहापर आप देख सकते हैं यह एक ओल्ड सेंशन डेट का जो लाभारती है इसका जो सेंशन अमांट है अभी जो नए हाउस सेंशन होंगे उसमें यहाँ पर यह उमीद जताये जा रही है कि 1,90,000 जो सेंशन अमांट है दोस्तों वो सोग किया जाएगा अभी की डेट में जैसे ही हाउस सेंसन होती है तो दोस्तों यहाँ पर जो सेंसन अमाउंट है यानकी unit assistance सेंसन अमाउंट जो है वो दोस्तों वो आपके beneficiary profile के अंतरकत सो हो जाएगा और दोस्तों यहाँ पर अगर 1,90,000 रुपए सो हो जाता है तो साथियो आपको जो है आवाज बनाने के लिए 1,90,000 रुपए राज और केंदर सरकार के तरफ से दिये जाएंगे तो दोस्तो बहुत बड़ी अपडेट है आज के डेट में हाउस सेंसन होंगे इसलिए दोस्तो आप लोग को अपने बेनिफिसरी प्रोफाइल को खोल कर चेक करते रहना है यहाँ पर दोस्तो मैं आप लोग को पिछले वीडियो में बताया भी था कि 2023-2024 के अंतरकत हाउस बनेंगे उसमें लाभार्थियों को 1,90,000 रुपए दिये जाएंगे उससे संबंधित अपडेट भी आई थी लेकिन दोस्तो यहाँ पर जो अभी लेटिस्ट अपडेट है उसके आधर पर बताया जा रहा है कि एंड में यानि कि दोस्तो 2022-2022 के एंड में जो हाउस संचन होंगे उसमें भी ये पाईसे दिये जा सकते हैं तो सांथियों बहुत बड़ी अपडेट है जैसे ही हाउस संचन होती है आपको अपने बेनिफिजरी प्रुफाल को कोल कर चेक करना है कि यूनिट असिस्टेंट संचन में कितने अमाउंट है अगर 1,90,000 रुपए है तो दोस्तों आपको 1,90,000 रुपाई मिलने जा रही है तो सांथियों अगर जान करें अच्छी लिगित वडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद